नरेश मीणा ने भी, जिनको छोटा किरोड़ी कहा जाता है, अनेकों उपक्रम किए राजनीति में अपने लिए जगह बनाने के लिए, लेकिन अब शायद जाकर उनको लगता है कि जिस पार्टी के हित में उनका हित है उसको आगे बढ़ाया जाए और उसको लेकर प्रचार प्रसार करने निकल चुके हैं वो। और हाड़ौती के हाल की जब हम बात करते हैं तो उसके हाल बेहाल नजर आ रहे हैं। और नरेश मीणा, जिन्हें हाड़ौती का तूफान कहा जा रहा है, क्या सच में वो ये तूफान ला पाएंगे? क्या ओम बिरला के अगेंस्ट नरेश मीणा की जो रैली हुई थी, उसके जो नज़ारे हैं, जिसकी चर्चा सोशल मीडिया पर चल रही है, क्या वो वाकई में हो पाएगा या मुमकिन या नामुमकिन है? सब बताऊंगी आपको इस वीडियो में, इसलिए बने रहेगा आखिर तक मेरे साथ। नमस्कार, मैं हूं चेतना शर्मा, आप देखना शुरू कर चुके हैं rajasthan Samvad. तो सबसे पहले देखिए आप ये वीडियो, फिर उसके बाद हम चर्चा करते हैं आगे। तो देखा आपने, ये वीडियो किसी बहुत बड़े राजनेता का नहीं है, कोई बॉलीवुड सुपरस्टार का भी नहीं है जिसके लिए ये भीड़ उमड़ रही है। ये भीड़ उमड़ रही है छोटे किरोड़ी कहे जाने वाले, हाड़ौती का तूफान कहे जाने वाले नरेश मीणा के लिए, जो कि कांग्रेस की तरफ से रैलियां निकाल रहे हैं, स्टार प्रचारक बनकर प्रचार प्रसार कर रहे हैं। और इसको देखकर कहा जा सकता है कि हाड़ौती का जो मिजाज है वो अब बदल रहा है। और इस पर लोगों की क्या राय है, क्या प्रतिक्रियाएं हैं, ये भी मैं आपको बताना चाहूंगी। और ये जो नज़ारा है जो आप देख पा रहे हैं वो कोटा की जनता को साधने की की गई एक कोशिश है। तो ये भीड़ का जो आंकलन आजकल सोशल मीडिया पर बहुत चल रहा है, रेल वाले नेता के नाम से रविंद्र भाटी मशहूर हैं। वहीं दूसरी तरफ जहां-जहां भीड़ जा रही है उससे आ, नाम दे दिया जाता है कि हवा बदल रही है और जिस तरह से आंकलन इन भीड़ का किया जाता है उसी को देखकर इसके भी तरह-तरह के मायने लोग निकाल रहे हैं। और नरेश मीणा को हाड़ौती का तूफान बता दिया है और जिस तरह से जनता गुंजल पर भरोसा जता रही है, प्रहलाद गुंजल पर, नरेश मीणा उनके लिए ये रैलियां निकाल रहे हैं। और जिस तरह से इसके जो रैली के मिजाज हैं उसको अगर आप ढंग से समझेंगे तो कहीं ना कहीं ये कोटा में ओम बिरला के लिए मुसीबत खड़ी कर रहा है, जिस पर आप समझ सकते हैं कि किस तरह से अगर आप इसको देखेंगे वीडियो को तो एक प्रेशर आपको दिखाई देगा दूसरी तरफ कि क्या वाकई में ये संभव है, क्या वाकई में ये जो नज़ारा है वो हाड़ौती का तूफान बनकर दूसरी पार्टी के ऊपर प्रहार करेगा। ऐसे तमाम तरह के क्वेश्चंस हैं और इस पर लोगों की राय भी अलग-अलग आ रही है। लोगों का कहना है कि जिस तरह से इस तूफान को उठाया गया है उसमें ओम बिरला अपनी जमानत भी नहीं बचा पाएंगे। ये रील नहीं रियल है और इस तरह से कटाक्ष किस पर किया गया है वो कि आ, मुझे बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पर बोलना चाहूंगी जो रील वाले नेता के नाम से मशहूर है यानी कि रविंद्र सिंह भाटी, ऐसा कहकर उन पर कटाक्ष भी किया गया है कि ये रील नहीं है भाई साहब, ये रियल में जो जनता है उसका प्यार उमड़ रहा है प्रहलाद गुंजल के लिए। और जिस तरह से प्रहलाद गुंजल ने बाजी पलटी है वो वाकई में यहाँ पर गौर करने लायक है। और ये भीड़, ये नज़ारे और ये जो सपोर्ट है वो किसको जाता हुआ दिखाई दे रहा है वो भी आप यहाँ पर समझ सकते हैं। भीड़ का आंकलन करना थोड़ा मुश्किल है क्योंकि काफी ज्यादा भीड़ है और ये छोटे-मोटे कोई बहुत बड़े नेता की भीड़ नहीं है, ये भीड़ है नरेश मीणा के लिए। और नरेश मीणा उभरता हुआ सितारा है राजनीति में, उन्होंने अपने लिए भी बहुत संघर्ष किया और जिस तरह से उनको समझाया गया, बुझाया गया और फिर वो निकल पड़े हैं। जिस तरह से वो लोगों के लिए बातें, लोगों के लिए आंदोलन कर सकते हैं, जिस तरह से युवा की आवाज़ बन सकते हैं, उन सब चीज़ों को देखकर उन्हें छोटा किरोड़ी भी माना गया क्योंकि वो दौसा से बिलोंग करते हैं जहां से किरोड़ी लाल मीणा भी आते हैं। और प्रहलाद गुंजल जी के समर्थन में जो छोटे किरोड़ी यानी कि नरेश मीणा ने ये रोड शो किया है, वो रोड शो की चर्चा तमाम सारे सोशल मीडिया के गलियारों में भी चल रही है। अब कहना ये अतिशयोक्ति नहीं होगी कि किस तरह से समीकरण बदल रहे हैं, क्योंकि जो पहला चरण है, पहले चरण में कम वोटिंग हुई, उसके बाद अब जो है उत्साह और जो नजरें हैं वो दूसरे चरण पर टिकी हुई है और बहुत कम समय बचा है दूसरे चरण की वोटिंग में भी, और लोगों में उत्साह जगाने के लिए अब हर संभव वो कोशिश की जा रही है जिससे वो लोग मतदान केंद्रों तक पहुंचे, मतदान अपना करें और इस देश की जो भूमिका है बंधेगी चुनावों के बाद में उस पर अपना योगदान दे। अब ये नरेश मीणा किस तरह से प्रहलाद गुंजल के लिए वातावरण को बदल पाएंगे, ये कहना मुश्किल होगा, क्योंकि जो आप देखते हैं, कल भी हमने इस पर चर्चा की थी कि जो आप देखते हैं वो सच नहीं होता है। जहां पर अगर वोटर जाएगा उस समय उसके दिमाग में कौन से मुद्दे हैं, किस पर वो भरोसा करता है, इसका आप कुछ कह नहीं सकते हैं। जिस तरह से बुजुर्ग और महिलाओं ने तो बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया, लेकिन देश का युवा इतना हताश है कि वो मतदान केंद्रों तक पहुंचा ही नहीं है। इसीलिए इसके ऊपर हम विश्वास बिल्कुल नहीं कर सकते। हालांकि वक्त जरूर बता पाएगा कि इस भीड़ के जुटने में इसके पीछे क्या सच्चाई थी क्या नहीं, लेकिन वाकई में यहाँ पर ये सवाल बहुत खड़ा होता है कि कोटा की जो राजनीति है, बिरला वर्सेस गुंजल, जिसमें मिल गया है साथ नरेश मीणा का, तो किस तरह से समीकरण बनेंगे ये तो आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन इसी लोकसभा क्षेत्र से अगर आप आते हैं, अगर आपने देखा है ये नजारा अपनी आंखों से, तो बताइएगा जरूर कि कितनी सच्चाई है इसमें और किस तरह से ये समीकरण बनने वाले हैं कोटा में। रखिएगा अपनी राय इस मुद्दे पर। कैसा लगा वीडियो जरूर बताइएगा और कमेंट बॉक्स में ना भूलिएगा कमेंट करना। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी कीजिएगा और ऐसे और वीडियोस के लिए देखते रहिए rajasthan samvad. नमस्कार।
कोरोना सोलटेक क्वालिटी, डेडिकेशन और कस्टमर सेटिस्फेक्शन को प्रायोरिटी पर रखते हुए हर इंडस्ट्री की इलेक्ट्रिसिटी में कॉस्ट सेविंग कराने और उन्हें रिन्यूएबल एनर्जी की ताकत देने के लिए लगातार काम कर रहा है, क्योंकि कोरोना सोलटेक में हमारा मानना है कि देश के रिसोर्सेज को सस्टेनेबल बनाने के लिए ज़रूरी है कि हम सबका उसमें बड़ा कंट्रीब्यूशन हो। इसीलिए सोलर प्रोजेक्ट्स की टाइमली डिलीवरी करते हुए एक पार्टनर की तरह आपकी।